ब्रैंडी क्लार्क एक हाई स्कूल स्नातक जो हमेशा एक अच्छी छात्र रही है और कभी भी यौन रूप से सक्रिय नहीं रही है, जैसे ही वह कॉलेज जाने की तैयारी करती है, ब्रैंडी उन सभी चीज़ों की एक सूची बनाती है जो वह कॉलेज शुरू होने से पहले अनुभव करना चाहती है। अपनी बड़ी बहन और दो दोस्तों की मदद से ब्रैंडी ने अपने यौन अनुभवों के माध्यम से उनका मार्गदर्शन करने की इच्छा को सूचीबद्ध किया। फ़िल्म उसकी यात्रा का एक अनुसरण करती है क्योंकि वह अपनी सूची में प्रत्येक वस्तु को पूरा करती है, जिसमें उसका कौमार्य खोना और विभिन्न प्रकार की यौन गतिविधियों के साथ प्रयोग करना शामिल है। हेलो दोस्तों, हमारे चैनल movie reviews में आपका फिर से स्वागत है। आज हम द To Do List की नाम की 2013 की एक कॉमेडी रोमांस फ़िल्म का पुनर्कथन करने जा रहे हैं। बाद में क्या होता है यह जानने के लिए वीडियो को देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ब्रैंडी क्लार्क बॉयस इडाहो की एक अति उत्साहित लेकिन सामाजिक रूप से अजीब किशोरी थी, जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी हाई स्कूल के वैलेडेक्टोरियन के रूप में स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी। समारोह के बाद उसने माता पिता को गर्मजोशी से गले लगाया, अपने ऊपर राहत की लहर महसूस की। उसकी बहन एम्बर कोने में अपने मंगेतर को प्यार दिखाने में व्यस्त थी। ब्रैंडी के दो सबसे अच्छे दोस्त वैंडी और फियोना उसे जश्न मनाने के लिए एक पार्टी में ले गए। ब्रैंडी, जो पहले कभी किसी पार्टी में नहीं गई थी, तेज संगीत और अपरिचित चेहरों से अभिभूत थी। उसे एक पेय की पेशकश की गई और बहादुर महसूस करते हुए उसने आजमाने का फैसला किया। वह जल्दी से नशे में हो गई और शराब के नशे में चूर थी। उसके दोस्तों ने उसकी मदद की और उसे एक कमरे में ले गए जहाँ वह ऊपर की चारपाई पर लेट गई। कमरे में अंधेरा था और रस्टी ने प्रवेश किया। ब्रैंडी को किसी और के लिए गलत समझा। उसने उसे चारपाई से उतारा और ब्रैंडी को दीवार पर धकेल दिया। उसने उसे चूमना शुरू कर दिया, लेकिन जैसे ही उसने रोशनी चालू की, उसे एहसास हुआ कि वह कौन थी और उसे अस्वीकार कर दिया। इसके बाद ब्रैंडी को टॉयलेट में उल्टी करते हुए देखा गया, जबकि उसके दोस्तों ने उसे दिलासा दिया। ब्रैंडी शर्मिंदा थी और अस्वीकृत के लिए यौन अनुभवों की कमी को जिम्मेदार ठहराया। उसने फैसला किया कि वह गर्मियों का उपयोग सेक्स के बारे में सब कुछ जानने के लिए करेगी और रस्टी को अपने फैसले पर पछतावा कराएगी। उसने उन सभी चीज़ों की एक सूची बनाई जो वह सीखना चाहती थी और रस्टी के साथ यौन संबंध बनाने के लिए गर्मियों के अंत में अपना लक्ष्य निर्धारित किया। अगली सुबह ब्रांडी ने रात की घटनाओं को अपने परिवार से पहले सुनाया, जिससे उसकी बहन ने व्यंग्यात्मक टिप्पणी की कि ब्रांडी अपने माता पिता को बताने के लिए काफ़ी मूर्ख थी। हालाँकि ब्रांडी ने माता पिता को अपनी बेटी पर अटूट विश्वास था और उन्होंने अपनी गलतियों से सीखने और उन्हें ना दोहराने के लिए प्रोत्साहित करते हुए बुद्धिमान सलाह दी। ब्रांडी पूरी गर्मियों में पूल में अपनी नई नौकरी की प्रतीक्षा कर रही थी। उसने सुना था कि रस्टी और कैमरून मिशेल, उसके अध्ययन साथी, दोनों वहाँ लाइफ गार्ड थे और वह उनके करीब होने के लिए उत्साहित थी। लेकिन जब वह वहाँ पहुँची तो उसे जल्दी से ही एहसास हुआ कि वह नौसिखिया थी और उसका आलस बॉस विली उसे जीवन को दयनीय बनाने के लिए दृढ़ था। अन्य लाइफ गार्ड भी इसमें शामिल थे और उन्होंने अपने सबसे अप्रिय काम सौंपे।
उसे पूल से कचरा साफ करने के लिए कहा गया था और जब उसके करीब से देखा तो उसे पता चला कि यह मल था। यह सोचकर ही कि यह शरारत है, उसने काट लिया, केवल यह पता लगाने के लिए कि यह वास्तविक था। ब्रांडी नाराज हो गई और उसने बदला लेने का फैसला किया। आपको क्या लगता है कि ब्रांडी क्या करने की योजना बना रही है? वीडियो को रोकें और हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ। वह बहुत लंबे समय से विली की धुंध का शिकार कर रही थी और इसे समाप्त करने के लिए दृढ़ थी। मौका मिलने पर उसने उसे पूल में धकेल दिया, विली की मदद के लिए चिल्लाया, जिस पर ब्रांडी ने अस्पष्ट रूप से उत्तर दिया कि वह इस बार मूर्ख बनने वाली नहीं थी क्योंकि वह वहाँ से चली गई। हालाँकि जैसे ही ब्रांडी घूमी और महसूस किया कि विली को तैरना नहीं आता, वह कूद गई और उसकी मदद की। विली ने तब ब्रांडी को उसे तैरना सिखाने के लिए कहा, इसलिए उसने धुंध को समाप्त करने के बदले में उसे सीखने की पेशकश की। वह सहमत हो गया और ब्रांडी आखिरकार विली की बदमाशी के बिना अपनी गर्मियों की नौकरी का आनंद लेने में सक्षम हो गई। आखिरकार ब्रांडी की त्वरित सोच और विली को एक कठिन परिस्थिति से बाहर निकालने में मदद करने की इच्छा ने उसे वह बदला लेने की अनुमति दी जो वह चाहती थी और अपनी गर्मियों की नौकरी का आनंद ले सकी। ब्रांडी अभिभूत महसूस कर रही थी। वह अपनी बहन एम्बर, अपनी माँ और अपने दो दोस्तों, सबसे अच्छे दोस्त थे वेंडी और फियोना से सलाह लेती रही। वह दूसरे दिन अपने दोस्तों के साथ कैमरन से मिली और उसके साथ यौन संबंध बनाए। ठीक उसी तरह ब्रांडी ने अपनी चीज़ों की सूची में से एक आइटम को पूरा किया। घर पर वापस जब ब्रांडी खुद के साथ मस्ती कर रही थी और जंगली के बारे में सोच रही थी, कैमरन ने पूछा कि क्या वह उसके साथ डेट पर जाएगी। ब्रांडी को यकीन नहीं था क्योंकि उसने उसकी आखिरी यौन मुठभेड़ ज़्यादा मज़ेदार नहीं थी। फिर भी इसने काम किया और सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि उसकी यौन इच्छाएँ पूरी हो रही थी, इसलिए उसने कहा कि मैं सहमत हूँ। दोनों एक मूवी थिएटर के लिए रवाना हुए। थिएटर में ब्रांडी ने कैमरन को बाहर निकलने में मदद की, जिससे वह अपनी हरकतों से बाज आ गया। इस प्रकार उसकी चीज़ों की सूची में से एक और आइटम को पार कर लिया गया। कैमरन ब्रांडी के साथ उनकी पहली मुलाकात के बाद से ही आकर्षित हो गया था और वह उसे फिर से देखने के लिए उत्सुक था। उसने उससे संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन जब वह उससे नहीं मिली तो उसने एक मौका लेने और उसके घर जाने का फैसला किया। जब वे वहां पहुंचे तो ब्रांडी के माता-पिता ने उनका स्वागत किया, जिन्होंने अपने कमरे में जाने का उन्हें निर्देश दिया। अंदर घुसते ही उसका दिल टूट गया। उसने नामों की एक सूची देखी और उसने महसूस किया कि वह उसके मिशन पर कई लोगों में से एक था। वह कुचल दिया गया। इसी बीच विली घंटों बाद पूल में ब्रांडी, वेंडी, फियोना और पुरुष ग्रंज बैंड के कुछ वयस्कों द्वारा टकराई गई। ब्रांडी को घर भेज दिया गया था और जब वह पहुँची तो कैमरन उसका इंतजार कर रहा था। वह सूची को लेकर उससे भिड़ गया। कैमरन को इतना यकीन था कि उनमें और ब्रांडी में कुछ खास है, लेकिन अब उनका दिल टूट चुका था। वह उसकी सूची में सिर्फ एक और नाम था और वह तबाह हो गया था। वह रोती हुई रह गई जब कैमरन गुस्से में वहाँ से चला गया।
डफी, जिस पर वैंडी का क्रश था, ब्रांडी को आराम देने के लिए गया और दोनों ने एक दूसरे से मिलना शुरू कर दिया। ब्रांडी भावनाओं का मिश्रण महसूस कर रही थी, लेकिन वह अपने मिशन को जारी रखने और सेक्स के बारे में और जानने के लिए दृढ़ थी। वह अपनी गर्मी का अधिकतम लाभ उठाने के लिए दृढ़ थी, चाहे परिणाम कुछ भी हो। जब वैंडी और फियोना फ़िल्म बीचेस देखने के लिए ब्रांडी के घर पहुँचे तो वे चौंक गए। जैसे ही वे अंदर घुसे, उन्होंने सूची देखी। करीब से निरीक्षण करने पर उन्होंने महसूस किया कि यह उन लड़कियों की सूची थी जिनके साथ ब्रांडी ने प्रयोग किया था। वैंडी और फियोना यह जानकर चौंक गए और निराश हो गए कि उनके एक क्रश वैंडी की सूची में थे। उन्होंने धोखा दिया और गुस्सा महसूस किया कि ब्रांडी ने उनकी दोस्ती को पहले नहीं रखा। उन दोनों ने जल्दी से अपना सामान समेटा और आवेश में निकल गए। निकलते समय उन्होंने घोषणा की कि ब्रांडी ब्रॉस को कुदाल से पहले रखने में विफल रही और उसे एक फूहड़ कहा। आपको क्या लगता है कि उनका गुस्सा जायज़ था? हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ। ब्रांडी कुछ समय से रस्टी के करीब जाने की कोशिश कर रही थी और आखिरकार उसे मौका मिला जब उन्होंने एक प्रतिद्वंदी पूल में तोड़फोड़ करने का फैसला किया। दुर्भाग्य से उनकी योजना विफल हो गई जब ब्रांडी ने अपनी ब्रा पीछे छोड़ दी जिस पर उसका नाम था। पूल में मालिक विली ने उसे मौके पर ही निकाल दिया। ब्रांडी शर्मिंदा और गुस्से में थी, लेकिन वह स्थिति का अधिकतम लाभ उठाने के लिए दृढ़ थी। उसने रस्टी को बाहर जाने के लिए कहा और वह उसे एक लोकप्रिय मेकआउट स्थान पर ले जाने के लिए तैयार हो गया। जब वे पहुँचे तो वे अतरंग होने लगे, लेकिन सेक्स संक्षिप्त और निराशाजनक था। जैसे ही वे जाने वाले थे, ब्रांडी ने अपने पिता और माँ को उनके बगल में डॉज कारवां में देखा। उन्हें सेक्स करते हुए देख वह बुरी तरह से डर गई और उसने मांग की कि रस्टी उसे तुरंत घर ले जाए। रस्टी ने बाध्य किया और वे चुपचाप चले गए। विली को उसके दोस्तों ने चेतावनी दी थी कि ब्रांडी रस्टी के बहुत करीब आ रही थी और वह इसे रोकने के लिए दृढ़ था। वह युगल का सामना करने के लिए तैयार क्लार्क के घर गया, लेकिन दरवाजे पर एम्बर से मिला, जिसके मंगेतर ने हाल ही में उसे धोखा दिया था। वह सुंदरता की दृष्टि थी और विली के विरोध के लिए उसके मोहक शब्द और इशारे बहुत अधिक थे। जैसे ही विली उसके आकर्षण का शिकार होने लगा था, रस्टी और ब्रांडी घर आ गए। कैमरन, जो बाहर प्रतीक्षा कर रहा था, क्रोध और ईर्ष्या से भर गया था। उसने रस्टी पर आरोप लगाया, एक शक्तिशाली सकर पंच दिया जिसने उसे हिलाकर रख दिया। दो आदमी लड़ने लगे, लेकिन ब्रांडी ने जल्दी से इसे तोड़ने के लिए कदम बढ़ाया। उसने उन दोनों को ताकत और साहस के लिए उनकी प्रशंसा की और कैमरन से उसका उपयोग करने के लिए ईमानदारी से माफ़ी मांगी। फिर उसने आपसी सम्मान और समझ के महत्व पर ज़ोर देते हुए सेक्स पर अपना दृष्टिकोण पेश किया। ब्रांडी को करने के लिए बहुत माफ़ी मांगनी पड़ी। अपने जीवन की गर्मियों के बाद उसने अपने दो करीबी दोस्तों, वेंडी और फियोना को चोट पहुंचाई थी। वह जानती थी कि उसे इसे सही करना है, इसलिए जब ब्रांडी के माता पिता घर पहुँचे तो उसने हिम्मत जुटाई और एम्बर और विली को पकड़े जाने के लिए वैंडी के दरवाजे पर चली गई। उसने मेरे पंखों के नीचे हवा गया और जल्दी ही दोनों लड़कियों ने उसे माफ़ कर दिया। राहत महसूस करते हुए ब्रांडी विली से मिलने के लिए पूल में गई। उन्होंने ग्रेटफुल डेड का पालन करने के लिए अपनी नौकरी छोड़ दी थी और उन्होंने अगली गर्मियों में वापस आने पर ब्रांडी को इसकी पेशकश की।
वह उसके हाव भाव से प्रभावित हुई और उसने प्रस्ताव के लिए धन्यवाद दिया। जब पतझड़ आया, ब्रांडी और कैमरन फिर से जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय में मिले। ब्रांडी ने कैमरन से माफ़ी मांगी और उन्होंने खोए हुए समय के लिए तैयार होने का फैसला किया। उन्होंने एक दूसरे की शरीर की खोजबीन की और ब्रांडी ने अंत में गुदा मैथुन के माध्यम से अपनी सूची में आखिरी चीज़ संभोग सुख प्राप्त किया। जैसे ही वह अपने चरम पर पहुँचने वाली थी, उसके पिता उन पर चल पड़े। मूवी यहीं पर समाप्त होती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। इस अद्भुत फिल्म रिकैप को देखने के लिए वीडियो को स्क्रीन पर देखें। इसके अलावा सुनिश्चित करें कि आपने उस पर सब्सक्राइब बटन को हिट किया है और बेल आइकन दबाया है, ताकि कोई भी रोमांचक फिल्म रिकैप कभी न छूटे। देखने के लिए धन्यवाद।